अब सरकारी प्राइमरी स्कूल में शिक्षा ग्रेन कर रहे छात्र छात्राओं को निजी स्कूलों की तर्च पर सोबिधाय मिलना शुरू हो गई हैं प्लेबे की तरच पर खंड सुजानपुर के करीब तीन दरजन स्कूलों में प्री प्राइमरी कक्षाएं लगाने संबंदी तमाम चीज़ें उपलप्त करवा दी गई है राजी सरकार के इस बहतरीन कदम के चलते जहां सरकारी प्राइमरी स्कूलों में बच्चों की संगय में प्रिधी हो रही है बहीं जो लोग सरकारी स्कूलों में बच्चों को भेजने से कतराते थे बेबी अब सरकार के इस वैसले के बाद अपने बच्चों को सरकारी स्कूलो जिसमें बच्चों को शिक्षा के साथ-साथ मनुरंजन के साधन भी उपलप्त करवाए जाएंगे प्री-प्राइमरी कक्षा में बच्चों के मनुरंजन के लिए जूले घोड़ा गाड़ी एवं टेंट शामियाना लगाकर सुविदा दी जाएगी छोटे-छोटे नहीन हालों को खेल-खेल में पढ़ाई की पारीकियां सखाई जाएंगी और उन्हें घर जैसा महाल मिले तमाम ऐसी बेवस्ताएं की जा रही हैं राज्य सरकार एवं शिक्षा विभा के निर्देश पर प्री-प्राइमरी कक्षाएं लगाना सुनिशित किया गया है इसी तरश पर खंड सुजानपर के स्कूलों में इस सुविधा को लागू करके बच्चों को महेंगे स्कूलों बाली सुविधाय निश्चुल उपलप्त करवाई जा रही है खंड शिक्षा अधिकारी सुरेश कुमार ने बताया कि करेब 36 स्कूलों में प्री-प्राइमरी कक्षाएं लगाने हेतु बेवस्ता कर दी गई है उन्होंने लोगों से आवान किया कि अपने चोटे-चोटे निहालों को सरकारी स्कूलों में दाखिल करें और यहां पर महेंगे स्कूलों बाली तमाम सुविधाये प्राप्त करें अमंकन है उसमें कमी आ रही थी तो सरकार ने यह बहुत अच्छा कदम उठाया है और हमारे स्विधान प्रवलोग में खंड स्कूलों समनिवेक के सहयोग से और सारे अध्यापों के सहयोग से हमने 36 स्कूलों में प्री-प्राइमरी पक्साएं जो हैं वो लागू की हैं चा मंकित हुए हैं और सरकार ने इसके लिए जो है बहुत राची जो है बहुत सारी काफी राची जो है वो वो म्हों पार अच्छी तरह जो हो सुश्जित कर दिया गया है ताकि बच्चे जो हैं वो उसमें आएं और माता पिता भी वो उसमें अपने बच्चों को नामंकित करवाने में जो हो आकरसित हों इसके लिए बच्चों को खेलने के लिए खेलोने दिये गए हैं जूले दिये गए हैं और बहुत सारी जो हैं वो दी गई हैं और मेरी लोगो